कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर स्वास्त विभाग ने दिये सुझाओ नमस्कार अजाद सिपाही में आपका स्वागत है मैं हूँ मनीश सिंग जारखन में कोरोना का संक्रमन तेजी से फैल रहा है से लेकर स्वास्त विभाग ने कई सुझाओ दिये हैं कोरोना वायरस संक्रमन को देखते हुए स्वास्ति विभाग में आपदा प्रबंधन प्राधिकार से राज्ज में कड़े प्रतिबंध लागू करने की सिफारिश्की है इस दोरान आगामी 15 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू लगाने के साथ साथ स्कूल, कॉलेज, सहित, अन्य सिक्षन, संस्थान, मॉल, रेस्टरॉंट, होटेल, पार्क आधी को बंद करने का सुझाओ दिया है इस दोरान आवर्शक चीजों में पूर्व की भाती छूट देने की बात कही गई है इस संबंध में स्वास्तिव विभाग के अपर मुख्य सचव अरुन कुमार सिंग ने रविवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार के सचव को सुझाओ संबंधी पत्र दिया है जानकारी के अनुसार पत्र में सिंग ने कहा है कि राज्य में लगतार कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए राज्य सरकार को कड़े कदम उठाने की जरूरत है उन्होंने सुझाओ दिया कि आपदा प्रबंधन प्राधिकार को इस पर अमल करने की जरूरत है ताकि राज्य में बढ़ रहे कोरोना संक्रमर की रफ्तार को कम किया जा सके उन्होंने सुझाओ दिया है कि आगामी 15 जन्वरी तक पार्क, स्पोर्ट, कॉंप्लेक्स, स्विमिंग पुल, जिम और इंडोर स्टेलियम को बंद कर दिया जाए सभिक धार्मिक स्थानों पर शद्धालूओं की एंट्री बैन हो हाट बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग का कडाई से पालन हो शादी विवा, दासंसकार और सामाजिक गतिधियों में वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके सिर्फ 50 लोगों को शामिल होने की अनुमती मिले राज जमेज जरूरी दुकानों को छोड़ गेर जरूरी दुकानों को एक एक दिन छोड़ कर शाम पाँच बजे तक खोला जाए स्कूल, कॉलेज, कोचिंग और सिक्षन संस्थानों को बंद कर ऑनलाइन पढ़ाई होनी चाहिए लोगों के लिए रेस्टरांट बंद हो, सिर्फ होम डिलेवरी की अनुमती मिले ओफिस में 50 फीसदी मैन पावर हो, वहीं ओफिस में कारे करते वक्त AC या हीटर का उप्योग ना हो अगले आदेश तक बायोमेटरिक उपस्तिती पर रोक लगे, मॉल बंद हो लेकिन अगर मॉल को खुला रखना हो, तो सिर्फ 25 फीसदी लोगों को ही एंटरी हो यह भी ध्यान देना होगा कि मॉल में एंटरी उनी लोगों को मिले जिनोंने वैक्सीन का डबल डोज लिया हो दूसरे देशों से आने वाले वैसे लोगों को जिनका आर्टी पीसिया टेस्ट में भले ही नेगेटिव आया हो फिर भी उन्हें बहत्तर घंटे की निगरानी में रखना आवश्यक हो शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक नाइट कर फ्यू लागू हो इस दौरान आवश्यक से वाओं को छूट मिलती रहेगी रविवार को आवश्यक दुकानों को छोड़ सभी दुकाने बंध हो पांच साल से उपर के सभी लोगों को घर से बाहार निकलते वक्त मास्क पहनना आनिवारे हो जारखंट साहित दूसरे राज्यों के वैसे लोगों की ही मुवमेंट अनिवारे हो जो वैक्सिन के दोनों डोज ले चुके हैं इस खबर में बस इतना ही आगे की निउस अप्रेट्स चानने के लिए देखते रहिए आजाद सिपाही